यहां पर यह सिकारी इस हिरन को मारने के लिए बिलकुल तयार था और उसके उपर एम करके बैठा हुआ था और इस हिरन ने भी उस सिकारी को देख लिया था और इसको पता था अगर यह यहां से नहीं भागेगी तो यह मारी जाएगी मगर मजे की बात तो ये होती है कि ये हिरन अपनी जगर से एक इंच भी नहीं हिलती और वहीं पर खड़ी रहती है और ये सब करने का भी इस हिरन के पास एक बज़ा था और वो था उसका बच्चा दरसल ये माहिरन अपने बच्चे को इस सिकारी की नजरों से बचाने के लिए वही पर खड़ी थी ताकि जब ओ सिकारी उस माहिरन को मारे तब उसके बच्चे को इतना टाइम मिल जाए कि वो वहाँ से कहीं दूर भाग जाए और ये सब देखके इस सिकारी को काफी बुरा फिल होता है और वो भी उन दोनों को जाने देता है और कुछी देर में वही दोनों हिरन उसके पास आती है और अब की बार उनके आखों में इस सिकारी के लिए बिल्कुल भी डर नहीं था और जैसे कि वो सिकारी को ठैंक्स के रियो उनको ना मारने के लिए